Hello everyone, welcome back to HimachalSuccessBook. आज हम डिस्कस करेंगे 24 से 30 अप्रैल 2022 के Himachal Pradesh के करंट अफेयर्स। इसके अलावा अगर आपको इस सेशन की PDF चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए HimachalSuccessBook और वहां से आप इस सेशन की PDF प्राप्त कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं discussion. First question is, the area of which national park in Himachal Pradesh will be increased and it will become the third largest national park in India. Himachal Pradesh में किस राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल बढ़ाया जाएगा और यह भारत का तीसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान बन जाएगा? देखिए जो ऑप्शन दी गई हैं, पांच ऑप्शन दी गई हैं और पांचों के पांचों ही नेशनल पार्क हैं, वो Himachal Pradesh में स्थित है। इनमें से एक नेशनल पार्क ऐसा है जिसका एरिया इंक्रीज किया जाएगा और यह भारत का तीसरा सबसे बड़ा नेशनल पार्क बन जाएगा और यह है हमारा ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क। तो जो हमारा कुल्लू जिले का ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, इसका एरिया बढ़ाया जाएगा। इसमें दो नेशनल पार्क को मिलाया जाएगा और दो सेंचुरीज को मिलाया जाएगा। इसमें एक है कुल्लू जिले का खीर गंगा नेशनल पार्क जिसका एरिया है 710 स्क्वायर किलोमीटर। दूसरा है लाहौल स्पीति जिले का पिन वैली नेशनल पार्क, इसका एरिया है 675 स्क्वायर किलोमीटर। इसके अलावा किन्नौर जिले का रूपी बाबा वन्य जीवन अभयारण्य, इसका एरिया है 503 स्क्वायर किलोमीटर। और पार्वती घाटी का कंवर अभयारण्य, इसका जो एरिया है वो है 61 स्क्वायर किलोमीटर। और 265.6 वर्ग किलोमीटर का एक इकोजोन, इन सभी को ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क में मिलाया जाएगा। और जब इन सभी को ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क में मिला दिया जाएगा, उसके बाद ये भारत का तीसरा सबसे बड़ा नेशनल पार्क बन जाएगा और उस समय इसका एरिया हो जाएगा 3120 स्क्वायर किलोमीटर। और अभी प्रेजेंट में इसका एरिया है 905.4 स्क्वायर किलोमीटर। अगर हम मैप में देखें, ये हमारा Himachal Pradesh है और यहाँ पर है हमारा ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क और ये है खीर गंगा नेशनल पार्क जो कि कुल्लू जिले में स्थित है और ये लाहौल स्पीति जिले का पिन वैली नेशनल पार्क। इसके अलावा यहाँ पर है किन्नौर में हमारा रूपी बाबा सेंचुरी और यहाँ पर हमारी पार्वती वैली में कंवर सेंचुरी। इन सभी को मिला दिया जाएगा और जो टोटल एरिया होगा वो 3120 स्क्वायर किलोमीटर बन, स्क्वायर किलोमीटर बन जाएगा और उसके बाद ये भारत का तीसरा सबसे बड़ा नेशनल पार्क बन जाएगा। इसके अलावा जो हमारा ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम यानी कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंतर्गत इसकी स्थापना की गई थी और वर्ष 2014 में, जून 2014 में outstanding significance for biodiversity conservation यानी कि जैव विविधता संरक्षण के लिए उत्कृष्ट महत्व के अंतर्गत यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में से शामिल किया गया था। इसके अलावा हमारे इंडिया का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है वो है हेमिस नेशनल पार्क जो कि लद्दाख में स्थित है और इसका एरिया है 4400 स्क्वायर किलोमीटर। दूसरे नंबर पर है डेजर्ट नेशनल पार्क और ये राजस्थान में स्थित है, इसका एरिया है 3162 square kilometre. Which of the following self-help group has become the first self-help group to make sanitary pads? निम्न में से कौन सा स्वयं सहायता समूह सैनिटरी पैड बनाने वाला पहला स्वयं सहायता समूह बन गया है? तो कौन सा है ये? ये है Anmol self help group, Anmol स्वयं सहायता समूह। तो हमीरपुर जिले के भोरंज के कोकरहोल गांव में महिलाओं का एक सेल्फ हेल्प ग्रुप है जिसका नाम है अनमोल। ये पहला ऐसा सेल्फ हेल्प ग्रुप बन गया है हमारे Himachal Pradesh का जिन्होंने कि सैनिटरी पैड बनाए हैं और इन्होंने सैनिटरी पैड का नाम रखा है पहल और इसकी जो कीमत है वो बाजार में रखी गई है अड़तीस रुपए की।
The Airport Authority of India will set up the Doppler very high frequency omni range at which place in Himachal Pradesh? भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण Himachal Pradesh में किस स्थान पर Doppler very high frequency omni range स्थापित करेगा? तो कहाँ स्थापित किया जाएगा इसे? इसे थाची हिल में स्थापित किया जाएगा। तो जो हमारा एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है वो भुंतर हवाई अड्डे के नज़दीक, भुंतर हवाई अड्डा जो है ये कुल्लू जिले में स्थित है। तो कुल्लू जिले के भुंतर हवाई अड्डे के नज़दीक एक Doppler very high frequency omni range स्थापित करेगा। इमेज में देख सकते हैं ये है Doppler very high frequency omni range. और इसके अलावा Doppler high very high frequency omni range के अलावा डिस्टेंस मेजरिंग इक्विपमेंट इसे भी स्थापित किया जाएगा। तो भुंतर हवाई अड्डे के नज़दीक कुल्लू और मंडी के बॉर्डर पर एक हिल है, वो है थाची हिल, थाची चोटी, वहाँ पर इसे स्थापित किया जाएगा। और इसके द्वारा खराब मौसम के दौरान हवाई संचालन, जो भी हमारी फ्लाइट्स हैं उनकी लैंडिंग और टेक ऑफ के बारे में सारी की सारी जानकारी प्रदान की जाएगी। Who has been appointed as registrar of the Himachal Pradesh University Shimla? Himachal विश्वविद्यालय शिमला के रजिस्ट्रार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये हैं Balwant Chand. Which panchayat of Kullu district has secured the first place in Himachal Pradesh for providing good online facilities to villager, villagers in inaccessible areas? Kullu जिले की किस पंचायत ने दुर्गम क्षेत्र में ग्रामीणों को अच्छी ऑनलाइन सुविधा प्रदान करने में Himachal Pradesh में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? तो कुल्लू जिले की ये पंचायत है, यह है कलवारी पंचायत। तो कुल्लू जिले में बंजार उपमंडल के अंतर्गत एक पंचायत है जिसका नाम है कलवारी पंचायत। तो इस पंचायत में जो भी रूरल एरियाज है वहाँ पर ग्रामीणों को अच्छी ऑनलाइन सुविधा प्रोवाइड की गई है, ऑनलाइन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की गई है और इसके अंतर्गत Himachal Pradesh में प्रथम स्थान प्राप्त किया है इस कलवारी पंचायत ने। और इसे पंचायती राज दिवस जो कि 24 अप्रैल को मनाया जाता है उस दिन राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। What was the theme of the workshop organized by the students of HP University Shimla to mark National Panchayati Raj Day 2022? राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2022 को चिन्हित करने के लिए Himachal Pradesh विश्वविद्यालय शिमला के छात्रों द्वारा आयोजित कार्यशाला का विषय क्या था? इसका विषय रखा गया था status of Panchayati Raj institutions in Himachal Pradesh. तो हाल ही में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस जो कि 24 अप्रैल को मनाया गया उसको चिन्हित करने के लिए, उसको सेलिब्रेट करने के लिए जो एचपी यूनिवर्सिटी शिमला है उनके छात्रों द्वारा एक वर्कशॉप का आयोजन किया गया और इस वर्कशॉप का थीम रखा गया था status of Panchayati Raj institutions in Himachal Pradesh. और इसमें कुछ लेटेस्ट डाटा भी रिलीज किया गया, जैसे कि Himachal Pradesh की जितने भी पंचायती राज संस्थाएं हैं उनमें 70% जो प्रतिनिधि, प्रतिनिधि हैं, रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो यंग हैं, युवा हैं। और इनमें 21 से 30 वर्ष तक के जो हैं वो हैं चौंतीस दशमलव पाँच एक प्रतिशत और 31 से 40 वर्ष के जो हैं वो हैं सैंतीस दशमलव पाँच तीन प्रतिशत। एक सौ दो ग्राम पंचायतें जो हैं सर्वसम्मति से चुनी गई और हमारे पूरे हिमाचल में बावन दशमलव नौ प्रतिशत जो है महिला रिप्रेजेंटेटिव हैं, प्रतिनिधि हैं। इसके अलावा 98.1% प्रतिनिधि ऐसे हैं, रिप्रेजेंटेटिव ऐसे हैं जो कि लिटरेट हैं, साक्षर हैं। इसके अलावा जो हमारा राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस है हर वर्ष 24 अप्रैल को मनाया जाता है, क्योंकि 24 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को seventy third constitutional amendment act पारित किया गया था।
Himachal Pradesh government has launched a five-year pilot project of how many crores to promote agriculture to meet the shortage of green and dry fodder. Himachal सरकार ने हरे और सूखे चारे की कमी को पूरा करने के लिए खेती को बढ़ावा देने के लिए कितने करोड़ की पाँच वर्षीय पायलट परियोजना शुरू की है? तो जो पायलट परियोजना है, जो भी हमारा हरा और सूखा चारा है उसकी कमी को पूरी करने के लिए शुरू की गई है, तो ये पाँच दशमलव पाँच चार करोड़ रुपए की पायलट प्रोजेक्ट है। तो जो हिमाचल सरकार है उनके द्वारा अधिक उपज देने वाली घास, चारे के पेड़ इनको लगाने के लिए और हरे और सूखे चारे की कमी को पूरा करने के लिए, जो भी हमारा ग्रीन और ड्राई फॉडर है उसकी कमी को पूरा करने के लिए, खेती को और बढ़ावा देने के लिए अगले पाँच वर्षों के लिए एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया है और ये पायलट प्रोजेक्ट जो है पाँच दशमलव पाँच चार करोड़ रुपए की लागत से शुरू किया गया है। इसके अलावा Himachal Pradesh में गाय, भैंस, बकरी, भेड़ और जितने भी हमारे पालतू पशु हैं, लगभग चालीस लाख के करीब ये पालतू पशु हैं, तो इनकी चारे की मांग को पूरा करने के लिए Himachal Pradesh का लगभग एक हज़ार पाँच सौ उनतीस दशमलव तीन हेक्टेयर भूमि को ही उपयोग किया जाता है, जो कि काफ़ी कम है। और हरे चारा जो है, हरा चारा जो है काफ़ी कम उपलब्ध होता है अब Himachal Pradesh में, जिसके कारण जो दुधारू पशु हैं उनकी जो पोषण है, पालन पोषण है, उसमें भी कमी हो रही है। तो जो हमारा पशुपालन विभाग है उसने अलग अलग जगह पर जो भी हमारे प्रजनन फार्म है वहाँ पर अलग अलग टेक्नोलॉजी का उपयोग करके जो भी हमारी बेहतर घास है उसको ग्रो करने के लिए कोशिश की है। जैसे कि हमारा जो जर्सी पशु प्रजनन फार्म है जो कि पालमपुर में स्थित है, भेड़ प्रजनन फार्म जो कि ज्योरी शिमला में स्थित है, मवेशी प्रजनन फार्म जो कि सिरमौर के बागथन में स्थित है और भेड़ प्रजनन फार्म जो कि हमीरपुर के ताल में स्थित है और जो हमारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है पालमपुर, इन सभी ने अलग अलग टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए बेहतर घास को ग्रो करने में हेल्प की है। और जो हमारा जर्सी मवेशी प्रजनन फार्म है जो कि पालमपुर में स्थित है, वहाँ पर सतासी लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। ज्योरी, बागथन और ताल, यहाँ पर एक दशमलव शून्य सात करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। और इसके अलावा जो हमारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है वहाँ पर एक दशमलव पाँच चार पाँच करोड़ रुपए खर्चे जाएंगे। The Himachal Pradesh High Court has directed the Archaeological Survey of India to repair which temple in Lahaul Spiti district? Himachal Pradesh उच्च न्यायालय ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को लाहौल स्पीति जिले में किस मंदिर की मरम्मत करने के निर्देश दिए हैं? तो कौन सा मंदिर है ये, आप इमेज देख के पहचान गए होंगे, ये है हमारा मृकुला देवी टेम्पल। तो जो हमारा Himachal Pradesh हाई कोर्ट है उन्होंने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को ऑर्डर दिए हैं कि जो हमारा लाहौल स्पीति जिले का मृकुला देवी टेम्पल है उसकी रिपेयर किया जाए, क्योंकि इसकी हालत जो है काफ़ी खराब हो चुकी है। Who was the Chief Secretary of Himachal Pradesh from 2014 to 2016 who passed away recently? वर्ष 2014 से 2016 तक Himachal Pradesh के मुख्य सचिव कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? ये थे पार्थसारथी मित्रा, पी मित्रा। तो Himachal Pradesh के पूर्व मुख्य सचिव पार्थसारथी मित्रा, इनका हाल ही में निधन हो गया। वर्ष 1978 के बैच के आईएएस ऑफिसर थे और वर्ष 2014 में, मई 2014 में इन्हें Himachal Pradesh का चीफ सेक्रेटरी नियुक्त किया गया था और 31 मई 2016 को चीफ सेक्रेटरी के पद से रिटायर हो गए थे। उसके बाद इन्हें Himachal Pradesh का स्टेट इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त किया गया था और अभी पिछले कुछ समय से ये कैंसर से जूझ रहे थे और इनका हाल ही में निधन हो गया है।
Himachal Pradesh Kaushal Vikas Nigam has signed an MOU with which company to train 1800 candidates in the sectors of information technology, tourism and hospitality? Himachal Pradesh Kaushal Vikas Nigam ने सूचना प्रौद्योगिकी, पर्यटन और आतिथ्य के क्षेत्र में 1800 उम्मीदवारों को प्रशिक्षित करने के लिए किस कंपनी के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये है एडसिल लिमिटेड। तो जो हमारा हिमाचल प्रदेश कौशल विकास निगम है, उन्होंने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, टूरिज्म और हॉस्पिटैलिटी इस इन क्षेत्रों में 1800 कैंडिडेट्स को ट्रेनिंग देने के लिए एडसिल लिमिटेड के साथ एक एमओयू साइन किया है। और ये जो एडसिल लिमिटेड है ये एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, पीएसयू है, जो कि भारत सरकार के अंतर्गत कार्य करती है और ये भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय यानी कि एजुकेशन मिनिस्ट्री के अंतर्गत कार्य करती है। और जो हमारा हिमाचल कौशल विकास निगम है, इसके जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं वो है Kumud Singh. With the technical assistance of which country a center of excellence in dairy farming will be set up at Basal village in Una district? किस देश की तकनीकी सहायता से ऊना जिले के बसल गांव में डेयरी फार्मिंग में उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा? तो डेनमार्क की सहायता से स्थापित किया जाएगा। जो ऊना जिला है उसके बसल गांव में centre of excellence in dairy farming ये इस्टेब्लिश किया जाएगा डेनमार्क की सहायता से। According to the fuel policy for industries issued by the Himachal government, industries have been divided into how many color categories? Himachal सरकार द्वारा उद्योगों के लिए जारी ईंधन नीति के अनुसार उद्योगों को कितने रंग श्रेणियों में बांटा गया है? तो तीन कैटेगरीज बनाई गई हैं, तीन कलर कैटेगरीज बनाई गई हैं, जो भी हमारी न्यू फ्यूल पॉलिसी है। तो हाल ही में हिमाचल सरकार द्वारा नई फ्यूल पॉलिसी यानी कि ईंधन नीति इसको लागू किया गया है और इसके अंतर्गत हिमाचल के उद्योगों में अब पेट कोक का इस्तेमाल किया जाएगा, क्योंकि जो पेट कोक है ये कम प्रदूषण फैलाता है। इसके अलावा इस नीति के तहत उद्योगों को तीन रंग श्रेणियों में बांटा गया है, एक है लाल, दूसरा नारंगी, तीसरा है हरा रंग। सबसे ज़्यादा प्रदूषण फैलाने वाले जो उद्योग हैं उन्हें लाल रंग की श्रेणी में रखा जाएगा, उससे कम वाले नारंगी श्रेणी में और सबसे कम प्रदूषण फैलाने वाले उद्योगों को हरे रंग की श्रेणी में रखा जाएगा। Which app was recently launched by Shimla police to complain against those making noise around them? हाल ही में शिमला पुलिस ने अपने आसपास शोर मचाने वालों के खिलाफ शिकायत करने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? इस ऐप का नाम है शोर नहीं। तो हाल ही में शिमला पुलिस द्वारा एक ऐप लॉन्च किया गया जिसका नाम है शोर नहीं। आप इंटरफेस देख सकते हैं, गूगल प्ले स्टोर से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। वहां पर लिखिएगा शोर नहीं, इंग्लिश में लिखिएगा जैसे यहाँ लिखा है शोर नहीं, इस तरह से लिखिएगा तो सबसे पहले इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा, उसके बाद इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। तो शिमला पुलिस द्वारा शोर नहीं इस ऐप को लॉन्च किया गया है। अगर कोई भी आपके आसपास शोर मचाता है तो उनकी आप शिकायत कर सकते हैं और जो भी आपको असुविधा है उसकी आप कंप्लेंट कर सकते हैं। How many dignitaries have been honored with the Thakur Vedram National Award on the 102nd birth anniversary of Thakur Vedram? Thakur Vedram की 102वीं जयंती पर कितने गणमान्य व्यक्तियों को ठाकुर वेदराम राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो कितने लोग थे जिन्हें सम्मानित किया गया? टोटल तेरह लोग थे जिन्हें सम्मानित किया गया है।
तो ठाकुर वेदराम जो कि भूटिको के फाउंडर थे, तो इनकी 102वीं जयंती थी। तो इनकी जयंती के अवसर पर जो भूटिको के अभी अध्यक्ष हैं प्रेजेंट में सत्यप्रकाश ठाकुर, उनके द्वारा 13 लोगों को ठाकुर वेदराम राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसमें सहकारिता के क्षेत्र में वीसी सहगल जिन्हें कि मरणोपरांत दिया गया, सुशील कुमार और तेज मोहिंद्र सिंह को, बुनकर के क्षेत्र में हिरन गोस्वामी, शेष राम और बलवीर सिंह को, साहित्य के क्षेत्र में डॉक्टर सुशील कुमार फूले को, पत्रकारिता क्षेत्र में प्रिंट मीडिया में दिया गया आनंद बौद्ध को और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में दिया गया आलोक कुमार को, लोक साहित्य के क्षेत्र में दिया गया अमरदेव अंगिरस को, पहाड़ी कला संस्कृति लालचंद पार्थी की स्मृति में दिया गया फूला चंदेल को, पहाड़ी भाषा संस्कृति में दिया गया देव सिंह पोखरिया को और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड ये दिया गया ठाकुर मोहर सिंह को। तो इनमें सबसे इंपॉर्टेंट है वो है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, इसे याद रखिएगा। इसके अलावा इन सभी को भी एक बार रीड कर लीजिएगा। Who was the founder of handloom cooperative society Bhutiko? हथकरघा सहकारी समिति भूटिको के संस्थापक कौन थे? कौन थे? ये थे ठाकुर वेदराम। अभी हमने डिस्कस किया, यहाँ देखिए इमेज में ये थे ठाकुर वेदराम और इनके द्वारा एक हथकरघा सहकारी समिति है जो कि कुल्लू डिस्ट्रिक्ट और पूरे Himachal Pradesh में काफ़ी फेमस है, जिसका नाम है भूटिको, इसकी स्थापना की गई थी। Where did Chief Minister Jairam Thakur inaugurate the state media centre constructed at a cost of rupees 16.5 lakh? मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने 16.5 लाख रुपए की लागत से निर्मित राज्य मीडिया केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया? ये किया गया हिमाचल भवन जो कि नई दिल्ली में स्थित है। The joint venture agreement has been signed between the Himachal Pradesh government and the Airport Authority of India for the development of airport at which place? Himachal सरकार और भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के बीच किस स्थान पर हवाई अड्डे के विकास के लिए संयुक्त उद्यम समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो मंडी जिला के नागचले में ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बनाया जाएगा, उसके लिए ज्वाइंट वेंचर एग्रीमेंट पर साइन किए गए हैं। तो हाल ही में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर और जो हमारे केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री हैं यानी कि सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, इनके उपलक्ष्य में इनकी मौजूदगी में मंडी के नागचला में ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे के विकास के लिए एक ज्वाइंट वेंचर एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए गए हैं। और ये जो ज्वाइंट वेंचर एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए गए हैं ये हिमाचल सरकार और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया इनके बीच में साइन किया गया है। और इस ज्वाइंट वेंचर एग्रीमेंट के अंतर्गत जो मंडी डिस्ट्रिक्ट के नागचला में एयरपोर्ट बनाया जाएगा, इसका जो रनवे होगा लगभग 3150 मीटर होगा, यानी कि 3.15 किलोमीटर होगा और इसके लिए 2840 बीघा भूमि की पहचान भी कर दी गई है। ये थी हमारी डिस्कशन। और अगर आपको इस सेशन की PDF चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहां से आप इस सेशन की PDF प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा आप फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम इन पे फॉलो कर सकते हैं। So thanks for watching video, do like, share and subscribe my channel.